Hello दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे online channel Aaradhya RAS academy में। दोस्तों, राजस्थान में आयोजित प्री बीएड प्रवेश परीक्षा 2020 के सिलेबस के अनुसार पीटेट के मॉडल पेपर की टेस्ट सीरीज स्टार्ट की गई है, जिसमें आज अपना पहला नंबर का मॉडल पेपर है। दोस्तों, इस मॉडल पेपर में आपको 200 प्रश्न मिलेंगे सिलेबस के अकॉर्डिंग, ठीक है, और साथ में दोस्तों प्रश्नों की व्याख्या भी आपको बताई जाएगी। बहुत ही शानदार लेवल का ये मॉडल पेपर है। आपको टेस्ट देना है, जब तक परीक्षा नहीं लगती तब तक मैं आपको दोस्तों 20 मॉडल पेपर करवाऊंगा। अगर आप ये 20 मॉडल पेपरों का टेस्ट दे लेते हैं तो दोस्तों बीएड में सिलेक्शन होने से आपका कोई नहीं रोक सकता। Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के पास में शेयर जरूर करें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं पहला प्रश्न। पहला प्रश्न ही देख लीजिए दोस्तों, यहाँ पे अरुण कहता है कि अरुण कहता है कि यह लड़की मेरी माता के पौत्र की पत्नी है। अब सीधा सा यहाँ पे अपन खुद को लेके देख लेते हैं कि यह लड़की मेरी माता यानी कि मैं खुद और मेरी माता यानी कि मेरी माँ और मेरे माँ के पुत्र यानी कि मेरा पुत्र, मेरा पुत्र और मेरे पुत्र की पत्नी, मेरे पुत्र की पत्नी है। तो अरुण का उस लड़की के क्या संबंध हुआ? यानी कि मैं, मेरी माँ और मेरी माँ के पुत्र यानी कि मेरा बेटा और मेरे बेटे की पत्नी यानी कि उसका मैं क्या लगा? तो सीधा सा है, उस लड़की के साथ उसका अरुण का क्या संबंध है? तो ससुर का संबंध है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। नेक्स्ट है सेकंड नंबर प्रश्न है, इसमें देखिए एक महिला की ओर संकेत करते हुए सुरेश ने कहा वह मेरी बुआ की बेटी है। सुरेश ने कहा कि वह मेरे बुआ जी की बेटी है। उस महिला का सुरेश से क्या रिश्ता हुआ? तो दोस्तों सीधा सा है, फूफेरी बहन, भाई बुआ जी का हस्बैंड अपना क्या लगा? फूफा जी लगा, और फूफा जी की बेटी क्या लगे? तो दोस्तों फूफेरी बहन लगी अपनी, ठीक है। तो इसका राइट आंसर बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, आगे देखिए, एम और एफ एक विवाहित दंपति है, ए और बी बहनें हैं। तो देखिए यहाँ पे मैं यहाँ पे लिख देता हूँ एम और एफ, ठीक है, ये मैंने एम और एफ यहाँ पे लिख दिया है। ए और बी बहनें हैं यानी कि ए और बी है, ये क्या है? बहनें हैं, ठीक है। ए एफ की बहन है, ए है वो क्या है? एफ की बहन, यानी कि इसकी एफ की क्या है? बहन। और तो इसका मतलब बी भी इसकी बहन हुई, बी भी इसकी क्या बहन, इसकी बहन हुई। तो यहाँ पे देखिए बी एम की क्या लगती है, बी है वो एम की क्या लगती है, यानी कि एम है वो दोस्तों यहाँ पे पुरुष है और एफ है दोस्तों यहाँ पे फीमेल है, यानी कि ये तीन बहनें हैं और ये क्या है, उनमें से एक बहन का पति है, ठीक है। तो दोस्तों दोनों बहनें क्या लगी? साली लगी। तो अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा? बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, ठीक इसी प्रकार ए और बी क्रमशः भाई और बहन है, तो यहाँ पे देखिए ए और बी है, इसको एक बार कर देता हूँ, ठीक है। ए और बी क्रमशः भाई बहन है, तो ए और बी है, ये दोनों क्या है, भाई और बहन। अपने को पता नहीं है कि ए बहन है या ए भाई है, ठीक है। सी पिता है ए का, सी पिता है ए का, यानी कि सी है ये पिता है किसका, ए का, यानी कि ये पिता किसका भी हुआ, बी का भी हुआ, ठीक है। आगे देखिए डी बहन है सी की, ये डी है, ये दोस्तों बहन है सी की, और ई माँ है डी की, ई है वो माँ है किसकी, डी की, यानी कि सी और डी इन दोनों की माँ है दोस्तों ई। तो यहाँ पे बी का क्या लगती है, बी का यानी कि बी क्या लगती है ई का, बी है वो। अब देखिए मैं यहाँ पे मैं देख लीजिए, मैं खुद देखता हूँ यहाँ पे मैं और मेरी माँ और मेरी माँ का माँ के यानी कि मेरे पुत्र, ठीक है। तो यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे पिता है वो आप खुद को मान लीजिए, ठीक है। मेरे दो बच्चे ए और बी, ठीक है। मेरी माँ है वो ई है और मेरी बहन है वो है डी। तो क्या लगेगी दोस्तों, यहाँ पे ई का बी से पूछा है, तो दादी या पोती, तो क्या लगेगा, तो इसका सीधा सा राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें पोतरी लगेगी। तो इसमें ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें पाँच नंबर का प्रश्न है, एक पुरुष की तस्वीर की ओर इशारा करते हुए एक औरत ने कहा, इसके भाई का पिता मेरे दादाजी का इकलौता पुत्र है। मेरे दादाजी का इकलौता पुत्र है, यानी कि दादाजी के एक ही तो बेटा, यानी कि इसका भाई हुआ, सीधा सा है, इसका भाई ये, इसका भाई एक ही है अपने पिताजी के, ठीक है। तो उस तस्वीर वाले पुरुष से औरत का क्या संबंध है, तो सीधा सा है वो दोनों दोस्तों भाई बहन होंगे, क्या होंगे, भाई बहन। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। देखिए टोटल है वो इसमें 200 प्रश्न हैं, जिसमें से आपको शुरुआत में जो 50 प्रश्न हैं वो दोस्तों रीजनिंग के मिलेंगे, ठीक है, यह आपको इसमें याद रखना है। शुरुआती 50 प्रश्न रीजनिंग के, फिर दोस्तों आपको शिक्षक अभिवृत्ति एवं अभिरुचि के मिलेंगे, फिर दोस्तों आपको 50 प्रश्न है वो सामान्य ज्ञान के मिलेंगे, और फिर दोस्तों आपको भाग द मिलेगा जिसमें आपको दोस्तों टोटल 50 प्रश्न और मिलेंगे, ठीक है।
टोटल 200 प्रश्न है। आगे देखिए, हरीश के चित्र की ओर अंकित करते हुए सुरेश ने कहा कि उसकी बहन के पिता मेरी पत्नी की माँ के पति हैं। सुरेश हरीश का क्या लगता है? अब यहाँ पे देखिए दोस्तों, सीधा सा आप डायग्राम बना सकते हैं कि एक चित्र बना लीजिए। यहाँ पे यहाँ पे क्या लिखा है कि हरीश ने चित्र की ओर इशारा करते हुए सुरेश से कहा कि उसकी बहन यानी कि इसकी बहन मेरी पत्नी के माँ के पति हैं, सॉरी इसकी बहन के पिता मेरी पत्नी के माँ के पति हैं, यानी कि क्या नाना, ठीक है। अब देखिए सुरेश हरीश का क्या लगता है, तो दोस्तों सीधा सा है, देखिए सुरेश हरीश के यानी कि हरीश है वो सुरेश के ससुर का पुत्र है, तो उसका क्या लगा, बहनोई लगा। तो इसका right answer B number option बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, निम्नलिखित अंग्रेजी वर्णमाला में दाएं से अठारहवें अक्षर के बाएं सातवां अक्षर कौन सा होगा? तो देखिए यहाँ पे दाएं से सातवां और बाएं से, सॉरी दाएं से क्या पूछा इसने, दाएं से अठारहवां अक्षर के बाएं सातवां अक्षर कौन सा होगा? तो दोस्तों देखिए यहाँ पे अठारह, ठीक है, तो दाएं से अठारहवां अक्षर कौन सा होगा, तो वो है आई होगा। यानी कि अगर अपन इधर से चले जेड से तो आई है, ये आएगा दोस्तों अठारहवें नंबर पे, ठीक है। और दोस्तों इसके भी यानी कि आई के दाएं अगर अपन सात चलेंगे तो देखिए एक दो तीन चार पाँच छः और सात, सात नंबर पे दोस्तों यहाँ पे पी आया है, पी है वो सात नंबर पे आया है। अब यहाँ पे क्या देखिए क्या पूछा है, अंग्रेजी वर्णमाला में दाएं से अठारहवें अक्षर के बाएं सातवां अक्षर कौन सा होगा? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा पी, ठीक है, बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, आप पंक्ति के दोनों सिरों के नब्बे स्थान पर हैं तो पंक्ति में कुल कितने व्यक्ति हैं? तो दोस्तों नौ दूनी अट्ठारह माइनस एक कर लीजिए, सत्रहवें नंबर पर हैं, तो इसमें सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, प्रश्न में दिए गए शब्दों में से कौन अर्थपूर्ण क्रम को प्रस्तुत करता है? तो कौन अर्थपूर्ण क्रम को प्रस्तुत करता है? तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, देखिए सबसे पहले अनुक्रमणिका ये आएगा एक नंबर पे, फिर आएगा दोस्तों इसमें भूमिका, ये आएगा दो नंबर पे, फिर आएगा दोस्तों अध्याय, ये आएगा तीन नंबर पे, फिर आएगा दोस्तों शीर्षक, ये चार नंबर पे, और फिर आएगा दोस्तों पांचवें नंबर पर सूची। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो है देखिए दो पाँच चार तीन एक, तो इसमें डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए दस नंबर का प्रश्न है, श्रेणी के रिक्त स्थान में कौन सी संख्या होगी? तो दोस्तों कौन सी संख्या होगी यहाँ पे अपने को बताना है, बहुत ही अच्छा प्रश्न है। देखिए दो और तीन कितना गैप दे रखा है, एक का, तीन और पाँच में दो का। अब आगे देखिए दोस्तों यहाँ पे एक का दो का, अब डबल कर दीजिए यहाँ पे चार का गैप, तो पाँच और चार कितने होते हैं, नौ, और नौ के बाद में दोस्तों यहाँ पे आठ कर दीजिए। देखिए पहले एक का गैप, एक का गैप, फिर दोस्तों दो का हो गया, फिर दो का डबल किया चार और चार का डबल किया आठ, ठीक है। यहाँ पे नौ है, नौ में अगर अपन आठ जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा, सत्रह, तो अपना राइट आंसर हो जाएगा सत्रह। और सत्रह में अगर अपन दोस्तों इसका डबल कर दें सोलह, ठीक है, तो सोलह सत्रह में अगर अपन सोलह जोड़ेंगे तो यहाँ पे तैंतीस आएंगे कि नहीं आएंगे, तो आगे सीधा सा अपना राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए, यदि संतरे को मक्खन, मक्खन को साबुन और साबुन को स्याही, स्याही को शहद और शहद को संतरा कहा जाए तो कपड़े धोने के लिए किसका प्रयोग होगा? तो सीधा सा है, देखिए साबुन का प्रयोग होता है कपड़ा धोने के लिए, और यहाँ पे दोस्तों साबुन को क्या कहा गया है, देखिए साबुन को स्याही कहा गया है, यानी कि अपन स्याही से कप-, कपड़े धोएंगे, तो इसका right answer C number option बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, एक लाइन में बबीता का ऊपर से सातवां तथा रानू का सत्रहवां स्थान है, तो दोनों के मध्य कुल कितने व्यक्ति हैं? एक लाइन में बबीता का ऊपर से सातवां है, ठीक है, और रानू का सत्रहवां स्थान है, तो दोनों के मध्य कुल कितने व्यक्ति बैठे हैं? तो दोस्तों देखिए दोनों के मध्य आप इसमें से सत्रह में से सात काट, काट लीजिए तो बचे कितने अपने पास, दस, और दस में से एक माइनस करना है तो दोस्तों कितना हो जाएगा, नौ व्यक्ति हैं वो इन दोनों के मध्य बैठे हैं, तो इसका right answer A number option हो जाएगा। आगे देखिए, पांच लोगों के समूह में के, एल और एम महत्वाकांक्षी है, एम, एन और आर ईमानदार हैं, ठीक है। तो दोस्तों सबसे पहले आपको यहाँ पे देखिए महत्वाकांक्षी को मैं एम लिख रहा हूँ, ईमानदार को मैं यहाँ पे ई लिख रहा हूँ, ठीक है, बुद्धिमान को यहाँ पे मैं बी लिख रहा हूँ और अर्ध व्यवसायी को दोस्तों यहाँ पे मैं ए लिख रहा हूँ, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए दोस्तों क्या है, लिखा है कि के एल एम महत्वाकांक्षी हैं, तो के एल और एम ये महत्वाकांक्षी हैं, ठीक है, यहाँ पे लिख दिया। अब देखिए आगे, एम एन और आर ईमानदार हैं, एम एन और आर ये दोस्तों ईमानदार हैं। अब बुद्धिमान देखिए L M N, L M और एन, ठीक है, ये क्या है, बुद्धिमान है। के एन आर, के एन और आर ये दोस्तों अर्ध व्यवसायी हैं, क्या है, अर्ध व्यवसायी हैं, के एन और आर, ठीक है, समझ में आ गया। अब देखिए क्या पूछा है, इनमें से वे व्यक्ति जो न तो अर्ध व्यवसायी हैं, यानी कि अर्ध व्यवसायी के एन आर, और न ही महत्वाकांक्षी हैं। तो के एन आर, तो यहाँ पे बच्चे दोस्तों एल और एम, ठीक है। तो देखिए क्या हो जाएगा इस प्रश्न का राइट आंसर। तो देखिए एल और एम होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे सीधा सा है कि अर्धव्यवसायी और महत्वाकांक्षी, न तो अर्धव्यवसायी है और न ही महत्वाकांक्षी है। तो यहाँ पे देखिए के एल एम और के एन आर ये दोनों ही नहीं हो सकते, और इनके अंदर दोस्तों ये ही है, एन एम एम भी है, आर आर भी है, तो यहाँ पे के एल एम, तो दोस्तों ये सारे ही हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इनमें से कोई नहीं, डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। चौदह नंबर का प्रश्न है, चालीस छात्रों की पंक्ति में मोहिनी का बाएं से इक्कीसवां और वर्षा का दाएं से ग्यारहवां स्थान है, ठीक है। अब दोनों के मध्य कितनी छात्राएं हैं, तो दोस्तों सीधा सा है यहाँ पे चालीस, चालीस माइनस इक्कीस प्लस ग्यारह कितने होते हैं, तो दोस्तों वो है बत्तीस, और बत्तीस में से सॉरी चालीस में से बत्तीस घटा दो कितना होता आठ, तो अपना ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए ए बी सी डी ई और एफ एक गोल मेज में बैठे हैं, तो दोस्तों आपको सीधा सा है इसको गोला बना लेना है यूं, ठीक है। आठ जने हैं, ये लो छः और ये आठ, ये मैंने आठ बैठा दिए, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए ए डी और एफ के बीच में बैठा है, ए है वो डी और एफ के बीच में बैठा है, तो देखिए मैं यहाँ पे ए बैठा देता हूँ, ए है, ठीक है, ये दोस्तों डी और एफ के बीच में बैठा है, ठीक है, ये डी और एफ के बीच में मैंने बैठा दिया, ठीक है। आगे देखिए सी डी के सामने है, तो सी है ये डी के सामने है, डी तथा ई समीपवर्ती नहीं है, डी तथा ई है वो समीपवर्ती नहीं है, ठीक है। तो ई है वो कहाँ बैठेगा फिर, ठीक है, ई है वो समीपवर्ती नहीं है, ठीक है, सॉरी इसमें छह ही जने हैं, देखिए कितने हैं, तीन और तीन छः, छह ही जने हैं, ठीक है। तो आप ये वाली काट देना अब, ठीक है। अब देखिए अब अपने समीपवर्ती नहीं है तो इसका मतलब ये कहाँ बैठ सकता है, या तो यहाँ बैठ सकता है या फिर यहाँ बैठ सकता है। आगे देखिए कौन सा युग्म समीपवर्ती कुर्सी पर बैठा है, तो यहाँ पे देखिए ई को आप है वो दोस्तों कहीं भी बैठा दीजिए, लेकिन ये डी के पास में मत नहीं होना चाहिए, ठीक है। यानी कि इसको मैं ए के सामने बैठा देता हूँ, ठीक है, ए के सामने मैंने यहाँ पे ई को बैठा दिया और बचा अपने पास क्या, ए बी, बी मैंने यहाँ बैठा दिया, तो बैठ गए सारे। तो इसका देखिए कौन सा युग्म कुर्सी पर बैठा है समीपवर्ती? तो यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो है सी और ई। सी ये रहा और इसके नज़दीक में देखिए यहाँ पे ए के सामने जस्ट ई बैठा है, तो इसका right answer C number B number का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, यदि मोहन अपने घर से सूरज को मंदिर के पीछे से उगता हुआ देखता है और उसे रेलवे स्टेशन के पीछे डूबते हुए देखता है तो रेलवे स्टेशन से मंदिर किस दिशा में है? तो रेलवे स्टेशन से मंदिर है वो कौन सी दिशा में आएगा? तो दोस्तों वो है पूर्व दिशा में। ठीक है, तो इसमें सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, आगे देखिए, यदि निम्नलिखित अंग्रेजी वर्णमाला को विपरीत क्रम में लिखा जाए तो आपके बाएं से पांचवें अक्षर के दाएं सातवां अक्षर कौन सा होगा? तो देखिए आपको इसमें पाँच और बारह को दोनों को पाँच और सात को दोनों को प्लस करना पड़ेगा इसमें। ठीक है, पाँच और बारह कितने होते हैं? तो दोस्तों इसमें बारह होते हैं और बारह बारह नंबर पे क्या आता है? तो वो आता है एल। तो अपना राइट आंसर इसमें बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए अट्ठारह नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए अपने को आगे बताना है कि आगे कौन सा शब्द आएगा इसमें। खिड़की, फलक, पुस्तक। ठीक है, देखिए जिस प्रकार फलक मिलकर खिड़की का निर्माण करते हैं उसी प्रकार कई पृष्ठ मिलकर पुस्तक का निर्माण करते हैं, तो इसका राइट आंसर पृष्ठ हो जाएगा। आगे देखिए, सिपाही बंदूक रसोईया। सिपाही है वो दोस्तों बंदूक का प्रयोग करता है, यानी कि सिपाही का हथियार बंदूक है और देश की रक्षा करने के काम आती है। और ठीक उसी प्रकार दोस्तों रसोईया के हाथ में चाकू है जो खाना बनाने के काम में आता है, तो इसमें डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए दोस्तों, इसमें टैंगो नृत्य शोक गीत। ठीक है, टैंगो नृत्य, देखिए जिस प्रकार टैंगो नृत्य का एक प्रकार है उसी प्रकार दोस्तों शोक गीत पद का एक प्रकार होता है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पद। ठीक है, तो इसमें ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए इसमें सितारे दूरदर्शक रुधिर कोशिकाएं, सितारे दूरदर्शक रुधिर कोशिकाएं, तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है सूक्ष्मदर्शी। ठीक है, देखिए जिस प्रकार सितारे दूरदर्शक की सहायता से देखे जा सकते हैं, ठीक उसी प्रकार रुधिर कोशिकाओं को देखने के लिए सूक्ष्मदर्शी का प्रयोग किया जाता है। आगे देखिए इसमें बाईस नंबर प्रश्न है, पैमाना लंबाई सीस्मोग्राफ। देखिए जिस प्रकार पैमाना लंबाई में को मापता है उसी प्रकार सीस्मोग्राफ है वो भूकंप को मापता है। बी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए आघात वीणा तार, तो देखिए जिस प्रकार वीणा को बजाने के लिए वीणा के तार को खींचना पड़ता है उसी प्रकार तबला बजाने के लिए तबले पर आघात करना पड़ता है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तबला। ठीक है, ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए दोस्तों यहाँ पे V Z S A sorry V Z S और यहाँ पे ई ए एच और जे एफ एम दे रखा है। यहाँ पे खालिस्तान में क्या आएगा वो अपने को इसमें बताना है। देखिए V E Z A S H, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए जो आपने देखा होगा ए के सामने जेड आता है, बी के सामने वाई आता है, सी के सामने एक्स आता है और डी के सामने दोस्तों डब्लू आता है, ठीक है। यानी कि एम तक यहाँ पे ऐसे चलेगा सीधा और फिर दोस्तों यहाँ से एन से उल्टा हो जाएगा ऐसे, ठीक है। तो यानी कि ए के सामने यहाँ पे जेड तो बी के सामने वाई, और ठीक उसी प्रकार देखिए यहाँ पे ई के सामने क्या हो जाएगा वी, ठीक है। तो ये ऐसे ही है इसमें। तो यहाँ पे जे, जे के सामने क्या आएगा, तो दोस्तों जे के सामने क्यू आएगा, एफ के सामने क्या आएगा, तो दोस्तों एफ के सामने आएगा यू और एन के सामने क्या आएगा एम, तो यानी कि क्यू यू क्यू यू और इसमें एन आएगा, ठीक है, क्यू यू एन. तो इसका right answer C number option बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए H J L N P R T V B D F H, तो यहाँ पे क्या आएगा, तो देखिए सब में दोस्तों आपको एक एक अक्षर है वो बीच बीच का गायब मिलेगा। तो सीधा सा है, यहाँ पे देखिए एच, ठीक है, एच के बाद में देखिए आई को आप खा जाओ, जे, ठीक है, आई को आप खा गए तो अपने पास क्या बचा, जे, जे के बाद में आई जे के, के को खा जाओ तो अपने पास क्या बना, एल, एम को खा जाओ, एन, ओ को खा जाओ, पी, यानी कि एक एक का गैप देना है। तो जे एल एन पी इसका राइट आंसर हो जाएगा, बी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए A B Z Y C D आगे क्या होगा, तो ए का विलोम क्या हो जाएगा जेड, और वी का विलोम हो जाएगा वाई, और सी का विलोम हो जाएगा मैंने अभी आपको बताया था एक्स, और डी का विलोम हो जाएगा दोस्तों इसमें डब्लू, यानी कि एक्स डब्लू इसका right answer A number option बिल्कुल सही उत्तर। नेक्स्ट है आगे देखिए ए जे टी, ठीक है, तो यहाँ पे देखिए दोस्तों सीधा सा आपको दिख रहा होगा ए जे टी, तो यहाँ पे देखिए ए के बाद में यहाँ पे सी दे रखा है, ठीक है, और फिर देखिए बीच का एक अक्षर खा गया ना, बी खा गया ना, ए बी गायब है, सी है, ठीक है। ठीक इसी प्रकार देखिए यहाँ पे डी खा गया, ई दे रखा है, एफ खा गया तो यहाँ पे जी आएगा, तो जी सब में है। ठीक उसी प्रकार जे के एल यानी कि इसमें दो खा गया, फिर एन ठीक है, इसमें दो खा गया। अब देखिए दोस्तों ठीक उसी प्रकार यहाँ पे जे दे रखा है, ठीक है, तो जे के बाद में दोस्तों यहाँ पे क्या आएगा, एम, यानी कि जी एम। अब यहाँ पे देखिए O, sorry T, T U V W दे रखा है, तो ओ पी क्यू आर, तो जी एम आर अपना राइट आंसर हो जाएगा इसमें, बी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। अट्ठाईस नंबर प्रश्न है B P T F E S W I, तो यहाँ पे क्या आएगा ये अपने को बताना है। तो देखिए यहाँ पे सब में आप तीन तीन प्लस कर दो, सीधा सा है। यहाँ पे देखिए जी है, ठीक है, इसमें से आप तीन तीन घटा दो, तीन तीन सभी अक्षरों में से घटा दो। बी में तीन जोड़ोगे तो ये आ जाएगा। और यहाँ पे अगर आपको इससे पहले वाला निकालना है, यहाँ पे देखिए इससे पहले क्वेश्चन मार्क का निशान है, तो इसमें से सब में से तीन तीन माइनस कर दो तो अपना राइट आंसर हो जाएगा G D R Y, G D R Y, ठीक है, sorry G T R Y नहीं, D A O V, D A O V, यानी कि बी नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए निम्न चार आकृतियों में से कौन सी आकृति है ये बताना है यहाँ पे। तो देखिए यहाँ पे चिड़िया पक्षियों चूहों के बीच संबंध निरूपित करती है। तो यहाँ पे देखिए पक्षी, ठीक है, ये तो अपना क्या हो गया पक्षी, और इस पक्षी के अंदर दोस्तों क्या हो गई चिड़िया। चूहा है वो जंतु है, वो पक्षियों में नहीं आता, तो अपना बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ये बीच वाला तो हो गया इसमें चिड़िया, और बड़ा वाला हो गया इसमें पक्षी, और चूहा है वो अलग हो गया इसमें, ठीक है, बी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए दिए गए वैकल्पिक चित्रों में से कौन सा ऐसा है जो नियोक्ताओं, डॉक्टर तथा महिलाओं के बीच संबंध को ठीक प्रकार से व्यक्त करता है। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों ये वाला डायग्राम है, यानी कि कुछ डॉक्टर है वो नियोक्ता भी हैं, महिलाएं भी हैं, और कुछ महिलाएं हैं वो नियोक्ता भी हैं, डॉक्टर भी हैं, और कुछ नियोक्ताएं हैं वो डॉक्टर भी हैं और महिलाएं भी हैं। तो इसका right answer C number option हो जाएगा। आगे देखिए इसमें, अब इसमें अपने को बताना है कि कौन सा एक है वो समूह के अंदर नहीं आता, वो अपने को बताना है यहाँ पे। तो यहाँ पे देखिए इकतीस नंबर का प्रश्न में कॉपर, सिल्वर, डायमंड, लेड, सीसा। तो देखिए कॉपर, सिल्वर और लेड ये सभी मूल धातु है, जबकि डायमंड है वो कार्बन का अपरूप है। तो इसका राइट आंसर बी नंबर का ऑप्शन हो जाएगा, यानी कि इनमें से भिन्न कौन सा है वो बताना है। देखिए बांध, नदी, सरिता, झरना। तो यहाँ पे देखिए नदी, सरिता और झरना, ये इनका पानी है वो दोस्तों बहता रहता है, जबकि पानी बांध का जो पानी है वो दोस्तों रोकने का कार्य करता है, यानी कि बहाव को रोकने का कार्य करता है। तो बांध अपना राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर ऑप्शन। आगे देखिए शेरनी, कुतिया, घोड़ी, हिरन, शेरनी, कुतिया, घोड़ी, हिरन। तो यहाँ पे देखिए शेरनी, कुतिया और घोड़ी ये स्त्रीलिंग का सूचक है, जबकि हिरण है वो दोस्तों इसमें पुल्लिंग है, तो इसमें डी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है हैजा, चेचक, क्षयरोग और आंत्रजवर। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? देखिए हैजा, क्षय रोग एवं आंत्रजवर बैक्टीरिया से होते हैं, जबकि चेचक है वो वायरस से होता है। तो अपना right answer B number option हो जाएगा। आगे देखिए चेन्नई, मुंबई, दिल्ली, विशाखापट्टनम, चेन्नई, दिल्ली, मुंबई, विशाखापट्टनम, तो अपना राइट आंसर हो जाएगा इसमें वो है दिल्ली, ठीक है। और क्यों है तो देखिए चेन्नई, बम्बई और विशाखापट्टनम बंदरगाह नगर हैं, जबकि दिल्ली एक संघ शासित प्रदेश है। तो इसका right answer C number option सही उत्तर। नेक्स्ट है छत्तीस नंबर प्रश्न है, इसमें देखिए निर्भीक, वीर, ओजस्वी, अल्पभाषी, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अल्पभाषी, ठीक है। क्यों होगा? देखिए निर्भीक, वीर और ओजस्वी ये एक दूसरे के समानार्थक है, जबकि अल्पभाषी ये भिन्न है इनसे, ठीक है। आगे देखिए मिठाई, chocolate, ice cream, Coca Cola. मिठाई, आइसक्रीम और चॉकलेट है ये ठोस खाद्य पदार्थ हैं, जबकि कोका कोला है ये द्रव पदार्थ है। तो इसमें डी नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें अपने को बताना है कि कौन सी संख्या है वो ठीक इसी प्रकार यानी कि अन्य से भिन्न है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए एक सौ अठहत्तर, अट्ठानवे, एक सौ अड़सठ, अट्ठाईस, ठीक है। अब देखिए आपको यहाँ पे दिख रहा होगा कि ये भी सात से विभाजित है, ये भी सात से विभाजित है और ये भी सात से विभाजित है। सात दिया सत्तर और सत्तर सात चौक अट्ठाईस, सत्तर और अट्ठाईस कितने होते हैं अट्ठानवे, ठीक है। इनमें सभी में सात सात का भाग जा रहा है और लेकिन इसमें सात का भाग है वो नहीं जा रहा, वही अपना राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर ऑप्शन। आगे देखिए नौ अट्ठाईस चौंसठ आठ, नौ अट्ठाईस चौंसठ आठ, तो यहाँ पे देखिए अट्ठाईस, इसका राइट राइट आंसर है वो, सॉरी यहाँ पे देखिए चौंसठ, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए अट्ठाईस, ये अट्ठाईस चार चौक सोलह और देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा अट्ठाईस, ठीक है। अट्ठाईस है वो किसी का वर्ग और घन है वो नहीं है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। आगे देखिए बाकी देखिए आठ है ये दो का क्यूब है, ठीक है, ये है ये आठ का स्क्वायर है और नौ है ये स्क्वायर है, ठीक है। तो यहाँ पे अट्ठाईस है वो किसी का वर्ग भी नहीं है और स्क्वायर भी नहीं है, ठीक है, सत्ताईस होता है। आगे देखिए तिरसठ उनहत्तर, पैंसठ और छियासठ दे रखा है। तो अपना राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों इसमें कौन सा, तो देखिए तिरसठ, उनहत्तर और छियासठ ये तीन से विभाजित है, जबकि पैंसठ है वो तीन से विभाजित नहीं है, ये पाँच से है। तो अपना right answer C number option हो जाएगा। आगे देखिए एक सौ आठ, इक्यानवे, एक सौ चौवालीस, दो सौ पच्चीस, तो अपना राइट आंसर कितना हो जाएगा, देखिए एक सौ आठ यानी कि एक जीरो आठ है, तो इसको प्लस कर लीजिए, कितना हो गया नौ, ठीक है। और नौ इक्यानवे के अंदर देखिए नौ और एक दे रखा है, तो नौ और एक कितना होता है दस, ठीक है। और ठीक उसी प्रकार देखिए एक सौ चौवालीस के अंदर एक चार चार, इनको प्लस करें आपस में तो कितने हो गए नौ, और दो सौ पच्चीस में भी पाँच प्लस दो प्लस दो यानी कि नौ, तो इसका राइट आंसर बी नंबर का ऑप्शन हो जाएगा, यानी कि इसका टोटल है वो दस हो रहा है। आगे देखिए इसमें तेईस सड़सठ, तियालीस चौहत्तर, तिरपन उन्नीस और छः हज़ार एक सौ बयासी दे रखा है। तो यहाँ पे देखिए इन सभी का टोटल कीजिए आप, देखिए तेईस सौ तिरसठ दे रखा है, दो प्लस तीन प्लस छः प्लस सात, इसका टोटल करोगे आप तो दोस्तों अट्ठारह आ जाएंगे, ठीक है। ठीक उसी प्रकार तियालीस सौ चौहत्तर का भी दोस्तों इसमें अट्ठारह टोटल आएगा और तिरपन सौ उन्नीस का भी इसमें टोटल है वो अट्ठारह आएगा। यहाँ पे छः एक, छः और एक सात, सात और दो नौ, नौ और आठ कितने होते हैं दोस्तों सत्रह होते हैं, तो ये सत्रह है, तो ये अपना राइट आंसर डी नंबर का ऑप्शन हो जाएगा। आगे देखिए यहाँ पे डी ई एफ वाई, ठीक है, ये दे रखा है, तो इसका मतलब होता है दोस्तों अवहेलना करना, हिंट का मतलब होता है संकेत देना, मोस्ट का मतलब होता है सर्वाधिक, और एस यू वी वाई का मतलब होता है दोस्तों इसका कोई मतलब नहीं होता, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर, बाकी के तीन के अर्थ हैं, इसके अर्थ नहीं है। आगे देखिए J L O S, G H I M, H J M Q, P R U Y, तो यहाँ पे देखिए इसमें दो, तीन और चार का गैप है, ठीक है, और इसमें एक प्लस एक फिर तीन है, ठीक है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे आप देखिए इसके अंदर जे के एल प्लस दो फिर प्लस तीन प्लस चार, और इसमें विकल्प में इसमें देखिए दोस्तों एक प्लस एक प्लस तीन, तो यानी कि इसमें राइट आंसर बी नंबर का ऑप्शन हो जाएगा, बाकी के सभी के अंदर दोस्तों इसमें गैप मिलेगा, ठीक है। आगे देखिए इसमें पैंतालीस नंबर प्रश्न है, तीन और चार बजे की घड़ी की घंटे और मिनट की सुइयां कब आपस में मिलेगी, तो कब आपस में मिलेगी ये सुइयां, तो दोस्तों देखिए सीधा सा है, आपको इसमें राइट आंसर मैं आपको बता देता हूँ, आप खुद डायग्राम बना के भी इसको आसानी से कर सकते हैं अपना दिमाग लगा के। ये तीन बजकर सोलह सही चार बटे ग्यारह मिनट में दोस्तों तीन और चार बजे के बीच घड़ी की घंटे और मिनट की सुई आपस में मिलेगी, ठीक है। तो इसमें सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए दोस्तों, इसमें दस और ग्यारह के बीच घड़ी की घंटे और मिनट की सुई कब आपस में मिलेगी? तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, इसका भी यही हो जाएगा दस बजकर चौवन सही छः बटे ग्यारह मिनट, ठीक है। तो इसका right answer D number option बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, दो और तीन बजे के बीच घंटे और मिनट की सुइयां कब एक दूसरे को विपरीत, कब एक दूसरे के विपरीत होंगी और या कब एक दूसरे से 180 डिग्री कोण बनाएगी? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दो बजकर तियालीस सही सात बटे एक ग्यारह मिनट पर, ठीक है। एक सौ अस्सी डिग्री का कोण बनाएगी, डी नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें अड़तालीस नंबर प्रश्न है, ये भी वैसा ही है, तीन और चार बजे के बीच घड़ी की घंटे और मिनट की सुइयां कब एक दूसरे को एक दूसरे के विपरीत होगी या कब एक दूसरे से 180 डिग्री के कोण पर काटेगी? तो दोस्तों सीधा सा है, इसका भी राइट आंसर क्या हो जाएगा, वो है तीन बजकर उनचास पॉइंट उनचास सही एक बटा ग्यारह मिनट, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ये नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ये टॉपिक है, ये मैं आपको अलग से करवा दूंगा। आगे देखिए, दी गई आकृति में उस आकृति का चयन कीजिए करें जिसमें यहाँ दी गई प्रश्न आकृति निहित है। तो यहाँ पे दोस्तों देखिए ये आकृति है किस में है, तो सीधा सा है, यहाँ पे कहीं पे भी आप बिंदी विंदी उठा के भी इसको चेक कर सकते हो, ठीक है। देखिए ये गोला, दोनों गोले हैं, इसमें बिंदी कितनी लग रही है, दो बिंदी लग रही है, है क्या इधर, ठीक है। और देखिए दोस्तों इसमें ये देख लीजिए, ये ए नंबर का ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए दोस्तों इसमें ये आकृति वाले प्रश्न है, इसको प्रश्न को दोस्तों अपन लास्ट वाला प्रश्न है ये तो आपको सभी को कर लोगे। अब मैं आपको है वो दोस्तों भाग ब में ले चलता हूँ, ठीक है। देखिए आधा घंटा हो गया, अब मैं कोशिश करूँगा आधे घंटे के अंदर डेढ़ सौ प्रश्न करवाने की, ठीक है। तो मेरे साथ में सुपर फास्ट तरीके से आपको चलना है, ठीक है। देखिए इक्यावन नंबर प्रश्न है और अब मैं आपको शिक्षक अभिवृत्ति के प्रश्न है वो करवा रहा हूँ, ठीक है। शिक्षक अभिवृत्ति एवं अभिरुचि के प्रश्न। देखिए इक्यावन नंबर प्रश्न है, इसमें देखिए मित्रता की भावना का सर्वाधिक विकास किस अवस्था में होता है? तो ये होता है दोस्तों किशोरावस्था में, ठीक है। कौन सी अवस्था में? किशोरावस्था में। आगे देखिए, विद्यालय में मित्रता के विकास के लिए सबसे उपयोगी इकाई कक्षा होती है, तो दोस्तों वो है इसमें ठीक है, ठीक है, तो इसमें बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, आगे देखिए, अच्छे नेता के गुणों के विकास के लिए सबसे प्रमुख माध्यम है, तो सबसे प्रमुख माध्यम है वो कौन सा है? तो वो है दोस्तों इसमें कौन सा, देखिए दोस्तों इसमें बावन नंबर प्रश्न देखिए, विद्यालय में मित्रता के विकास के लिए सबसे उपयोगी इकाई कक्षा होती है, तो वो है बिल्कुल ठीक है, ठीक है, इसका राइट आंसर ठीक है नहीं होगा, बिल्कुल ठीक है, इसी में आपको तीन नंबर मिलेंगे, ठीक है, तो इसमें ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, अच्छे नेता के गुणों के विकास के लिए सबसे प्रमुख माध्यम है तो वो कौन सा है? तो वो है दोस्तों विद्यालय, सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए, गांधी जी का संपूर्ण भारत के संपूर्ण भारत ने अनुसरण किया क्योंकि उनका क्योंकि उनका लक्ष्य स्वतंत्रता प्राप्ति का था, इसलिए ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, शिक्षा ऐसी प्रक्रिया है जो आजीवन चलती रहती है। शिक्षा ऐसी प्रक्रिया है जो आजीवन चलती रहती है, तो ये दोस्तों निसंदेह है, इसका राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर ऑप्शन सही उत्तर, निसंदेह है। आगे देखिए, सभी विद्यार्थियों में नेतृत्व के गुण की क्षमता होती है, तो वो होती है दोस्तों असहमत हैं। सभी विद्यार्थियों में नेतृत्व के गुण की क्षमता है वो नहीं होती, तो इससे अपन असहमत हैं। ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए, शैक्षिक एवं व्यावसायिक निर्देशन के लिए विद्यार्थी के व्यक्तित्व को समझना आवश्यक है, तो दोस्तों निसंदेह है, समझना आवश्यक है। ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए, घर में अस्वीकृत बालक बड़े होने पर भी लोगों से मेलजोल करने में कतराते हैं, क्योंकि दोस्तों इससे अपन है वो सहमत हैं, बिल्कुल कतराते हैं। आगे देखिए, निर्देशन का अर्थ व्यवसाय में सहायता देना है। निर्देशन का अर्थ व्यवसाय में सहायता देना है, तो दोस्तों वो है इसमें व्यवसाय के चयन करने में, बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, संप्रेक्षण की सफलता के लिए छात्रों के परिवेश के अनुसार भाषा बोधगम्य हो, बोधगम्य होनी चाहिए। संप्रेक्षण की सफलता के लिए छात्रों के परिवेश के अनुसार भाषा बोधगम्य होनी चाहिए, तो दोस्तों वो है निसंदेह है होनी चाहिए। ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, बालक के भावात्मक विकास के लिए माता पिता को मनोविज्ञान का ज्ञान होना आवश्यक है, तो वो है सदैव ज्ञान होना आवश्यक है, सदैव इसका राइट आंसर। नेक्स्ट है, कुप्रथाओं पर व्याख्यान देना सरल है परंतु उनका उन्मूलन करना अत्यधिक कठिन होता है, क्या ये सही है? तो दोस्तों हाँ बिल्कुल सदैव सही है, ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए, घर में अंतः संबंधों के अभाव के कारण बालकों में भी तनावग्रस्तता होती है, बालकों में भी तनावग्रस्तता होती है, बिल्कुल सही है, हम इससे सहमत हैं। ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, सामाजिक, सामाजिकता की भावना के विकास के लिए विद्यालय स्तर पर सर्वाधिक दायित्व होता है। तो विद्यालय स्तर पर सर्वाधिक दायित्व अध्यापक को होता है, अध्यापक का, ठीक है, तो इसमें सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, विद्यालय का नेता होता है, तो विद्यालय का नेता दोस्तों इसमें प्राचार्य होता है, डी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, बालक के अंतः संबंधों की प्रगाढ़ता सर्वाधिक होती है, तो ये सर्वाधिक दोस्तों माता पिता से होती है, ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, हमारे देश में लोग प्राय अपनी रुचि का व्यवसाय नहीं कर पाते क्योंकि, क्योंकि बेरोजगारी बहुत है, ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए, कक्षा में संप्रेक्षण का माध्यम है, तो दोस्तों वो है अधिगम का माध्यम है, ठीक है, तो इसका right answer A number option सही उत्तर। आगे देखिए, संप्रेक्षण को प्रभावी बनाने हेतु अध्यापक सहायता प्राप्त करता है, किसकी सहायता प्राप्त करता है? टीवी का, ओवरहेड प्रोजेक्टर के और शिक्षण विधि की, तीनों का प्रयोग करता है, तो इसका राइट आंसर सभी की। अध्यापक कक्षा में अपने द्वारा किए गए संप्रेक्षण के प्रभाव को ज्ञात कर सकता है, तो ये कर सकता है दोस्तों, कैसे? तो वह विद्यार्थी के द्वारा स्वतंत्र अभिव्यक्ति के द्वारा, ठीक है, सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, वीडियो कैसेट को दिखाने से पूर्व अध्यापक को संबंधित विषय की जानकारी देनी चाहिए, तो दोस्तों यथोचित रूप से दी जानी चाहिए, ठीक है, तो इसमें डी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। अभिभावकों से विद्यालय में मिलने के नियत समय पर अध्यापक के रूप में आपका दृष्टिकोण होगा, आपका दृष्टिकोण है वो सभी संबंधित अभिभावकों से मिलना, बी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए, समस्त अध्यापकों को अपने परिवेश की पर्याप्त जानकारी होनी चाहिए, तो वो है स्वयं के ज्ञान के लिए, ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए, प्राचार्य के रूप में किसी अध्यापक को अपने कार्यालय में बुलाने पर, अपने कार्यालय में बुलाने पर शिष्टाचार के तौर तरीकों का पालन करेंगे, डी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, आपके पुत्र के मित्र घर पर समय असमय आते रहते हैं, आप, आप पुत्र को समझाकर मित्रों को निर्देश देने को कहेंगे, ठीक है, तो इसमें सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए, अध्यापक को छात्रों को प्रेरित करना चाहिए, तो दोस्तों वो है ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए, डी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, प्रार्थना सभा में प्रतिदिन एक विद्यार्थी को किसी सामाजिक विषय पर अपने विचार प्रकट करने का अवसर देना चाहिए, तो दोस्तों वो है निश्चित रूप से देना चाहिए, ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, अध्यापक का व्यवहार वरिष्ठ छात्रों के प्रति होना चाहिए, तो कैसा होना चाहिए? तो दोस्तों वो है मित्रतापूर्ण होना चाहिए, बी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, छात्र एवं अध्यापक के मध्य संप्रेक्षण होता है प्रमुखतः, प्रमुखतः मौखिक होता है, सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर मौखिक। नेक्स्ट है, सामाजिक परिपक्वता व्यवसाय पर भी निर्भर करती है, सामाजिक परिपक्वता व्यवसाय पर भी निर्भर करती है, तो ये दोस्तों सदैव करती है। ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। नेक्स्ट है, परिस्थिति एवं समय के परिवर्तन के साथ चलने वाले व्यक्तियों में सामाजिक परिपक्वता सर्वाधिक पाई जाती है। तो दोस्तों ये निसंदेह पाई जाती है। ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर। मैं आपको जो आंसर बता रहा हूँ वो दोस्तों तीन नंबर के हैं, ठीक है। आगे देखिए, सामाजिक मूल्यों के प्रति आस्था सामाजिक उन्नति का कारक होती है। सामाजिक मूल्य के प्रति आस्था सामाजिक उन्नति का कारक होती है, तो राइट आंसर हो जाएगा इसका वो है सदैव। डी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, आज समाज में सिनेमा और दूरदर्शन का प्रभाव सबसे अधिक है। तो सबसे अधिक है वो है दोस्तों निसंदेह है। ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, शिक्षा समाज की संस्कृति का परिमार्जन करने का एक सशक्त साधन है, तो वो है दोस्तों निसंदेह है, ठीक है, राइट आंसर निसंदेह है। आगे देखिए, समाज का सिनेमा के प्रभाव ने बुरी तरह अवमूल्यन किया है, इसका प्रभाव पड़ा है, किस पर पड़ा है? तो ये पड़ा है दोस्तों आडंबर युक्त जीवन पर, तो इसमें सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए, प्राचार्य के रूप में आपके कुछ सहयोगी विद्रोही हो जाएं तो आप क्या करेंगे? तो आप क्या करेंगे? तो दोस्तों उनकी समस्याओं को समझने का प्रयास करेंगे। डी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है सत्तासी नंबर प्रश्न, आपने अध्यापक बनने का निर्णय लिया क्योंकि आप क्योंकि आप समाज के लिए अच्छे नागरिक तैयार कर सकेंगे, इसके लिए सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, बालकों में अंतः संबंध स्थापित किए बिना उनका मूल्यांकन नहीं किया जा किया जाना चाहिए। बालकों में अंतः संबंध स्थापित किए बिना उनका मूल्यांकन नहीं किया जाना चाहिए, क्या बात ये सत्य है? तो दोस्तों हाँ, इस बात से सहमत हैं, ये नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, विद्यार्थी नेता के रूप में उसी अध्यापक को पसंद करते हैं जो जो हरफन मौला हो, ठीक है, सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, हरफन मौला, ठीक है, जो हर क्षेत्र का जानकार हो। आगे देखिए, किसी समस्या के समाधान के लिए सामाजिक रूप से परिपक्व व्यक्ति परिपक्व व्यक्ति समस्या के हर पक्ष पर सोच विचार कर निर्णय लेता है, इसलिए बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, इसमें देखिए, यह मनोवैज्ञानिक तथ्य है कि व्यक्तियों में उनकी रुचि एवं क्षमताओं संबंधी विशेषताएं होती है, उनके रुचि संबंध एवं क्षमताओं संबंधी विशेषता होती है, तो दोस्तों वो है सदैव होती है, तो इसका right answer C number option हो जाएगा। आगे देखिए, इसमें आपकी राय में छात्रों में परिश्रम का महत्व कैसे उत्पन्न किया जा सकता है? तो कैसे किया जा सकता है? तो स्वयं छात्रों के समक्ष श्रम करके, ये नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, आप शिक्षण व्यवसाय शुरू करना चाहते हैं तो आप उसे किस आधार पर करना चाहेंगे? तो उसे आप किस आधार पर करना चाहेंगे? तो दोस्तों वही योग्यता के आधार पर, सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, नेतृत्व की कुशलता में सामाजिक परिपक्वता का योगदान महत्वपूर्ण है।
वह दोस्तों इससे सहमत है, बी नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, आप छात्रों को स्वास्थ्य ज्ञान देने के लिए निम्न में से क्या करना चाहेंगे? तो क्या करना चाहेंगे? तो दोस्तों वो है विद्यालय में अध्यापकों तथा कर्मचारियों द्वारा सफाई का अनुपालन किया जाएगा। ठीक है, तो इसमें सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है 96 नंबर प्रश्न, सामाजिकता के विकास के लिए पाठ्येतर क्रियाएं समूह में करनी चाहिए। तो दोस्तों बिल्कुल सदैव करनी चाहिए। आगे देखिए, विद्यार्थी में सामाजिक मूल्यों का विकास किया जा सकता है। तो सामाजिक मूल्यों का विकास किया जाता है आदर्शों के पालन द्वारा। ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, बालक की नींव प्राथमिक अध्यापक द्वारा निर्मित होती है, अतः उसका कार्य अतः उसका कार्य है वो महत्वपूर्ण है। डी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए, एक छात्र आपके पास एक पारिवारिक समस्या लेकर आता है, एक अध्यापक के रूप में, एक अध्यापक के रूप में उसको ध्यान से सुनेंगे और उसको उचित सलाह देंगे। बी नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, छात्रों को उनके विभिन्न धर्मों के साथियों से उनके रीति रिवाज की जानकारी के लिए सदैव संपर्क करने को कहना चाहिए। तो दोस्तों वो है सदैव कहना चाहिए, तो इसका राइट आंसर इसमें ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर। ठीक है, अब देखिए भाग से आता है अपना, और अब मैं सामान्य ज्ञान की बात करूंगा, इसलिए फटाफट चलते हैं अपन, बहुत जल्दी ये प्रश्न पेपर है वो सोल्व करने की कोशिश करेंगे। ठीक है, अभी जो टाइम हुआ है वो दोस्तों बयालीस मिनट हुआ है। ठीक है, कोशिश करेंगे इसको एक घंटे में सलटाने की। आगे देखिए, कार्ल मार्क्स की पुस्तक दास कैपिटल प्रकाशित हुई थी, कब हुई थी ये? तो दोस्तों ये हुई थी अठारह सौ सड़सठ में, सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए, अकबर अपना धार्मिक विचार विमर्श कहाँ करता था? तो दोस्तों अकबर ने बनवाया था क्या? इबादत खाना, तो इसमें सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, 1540 ईस्वी में किस युद्ध के पश्चात हुमायूं को हिंदुस्तान से बाहर कर दिया गया था? तो वो है दोस्तों चौसा का युद्ध, जो पंद्रह सौ उनचालीस में लड़ा गया था। ठीक है, और जबकि 1540 ईस्वी में हुमायूं को कन्नौज बिलग्राम के युद्ध में परास्त कर दिल्ली का सिंहासन प्राप्त कर लिया था। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा, देखिए पंद्रह सौ उनचालीस में चौसा का युद्ध, और बाहर कब किया था? कन्नौज के युद्ध में, जो 1540 में हुआ था। सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, सत्याग्रह के तीन प्रमुख स्वरूप कौन से हैं? तो वो कौन से हैं? तो वो है दोस्तों इसमें असहयोग, असहयोग, सविनय अवज्ञा आंदोलन तथा बहिष्कार। ठीक है, तो इसमें बी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, दिल्ली के सुल्तान का पद संभालने से पहले बलबन किस सुल्तान का प्रधानमंत्री था? तो ये था दोस्तों नसीरुद्दीन का प्रधानमंत्री था। ठीक है, तो इसमें ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, निम्नलिखित में से दिल्ली का पहला प्रभुता संपन्न सुल्तान कौन था? तो वो था दोस्तों इसमें कौन था? तो वो है इल्तुतमिश। तो इसमें डी नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, किसने पल्लव शासक के शासनकाल में पल्लवों और चालुक्यों के बीच लंबा संघर्ष शुरू हो गया था?
तो वो हो गया था दोस्तों महेंद्र वर्मन फर्स्ट के समय। ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, the Indian war of independence नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो दोस्तों वो है दोस्तों V V D Savarkar. D number option सही उत्तर। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय संघर्ष के दौरान प्रसिद्ध समाचार पत्र केसरी का संस्थापक संपादक कौन था? केसरी का संस्थापक संपादक कौन था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है Lokmanya Tilak. C number option सही उत्तर। नेक्स्ट है, कौन यंग इंडिया और हरिजन का संपादक था? तो वो है दोस्तों इसमें सीधा सा है Mahatma Gandhi. C number option सही उत्तर। नेक्स्ट है, पश्चिमी भारत के किस धार्मिक सुधाकर को लोकहितवादी कहा जाता है? तो लोकहितवादी दोस्तों किसको कहा जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें गोपाल हरि देशमुख को। ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के दौरान मुगल सेनानायक निम्न में से था? तो वो था दोस्तों इसमें Bakht Khan. B number option सही उत्तर। नेक्स्ट है, grand old man of India के नाम से भारत के किस क्रांतिकारी को जाना जाता है? तो वो है दोस्तों दादा भाई नेहरू जी को grand old man old man of India कहा जाता है। ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए 114 नंबर प्रश्न है, सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना किसके द्वारा की गई? तो ये की गई दोस्तों किसके द्वारा? गोपाल कृष्ण गोखले के द्वारा। डी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, जहां कानून नहीं वहां स्वतंत्र स्वतंत्रता नहीं, यह किसने कहा था? यह कहा था दोस्तों किसने? जॉन लॉक ने कहा था। सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, रूस के पॉपुलिस्ट आंदोलन अराजकतावाद के सह संस्थापक सदस्य कौन थे? तो दोस्तों वो थे Mikhail Bakunin. A number option सही उत्तर। नेक्स्ट है, भारत का सुदूर पश्चिम का बिंदु है, भारत का सुदूर पश्चिम का बिंदु है वो कौन सा है? तो वो है दोस्तों इसमें अड़सठ डिग्री सात मिनट पूर्वी देशांतर गुजरात में। ठीक है, सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, अरावली अरावली एवं विंध्य श्रृंखलाओं के मध्य कौन सा पठार स्थित है? तो दोस्तों वो है मालवा का पठार। ये नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, भारत के उत्तरी मैदानों की मृदा सामान्यतः कैसी बनी है? कैसी बनी है? तो दोस्तों तलोचन द्वारा बनी है। बी नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, शिव समुद्रम जलप्रपात किस नदी के मार्ग में पाया जाता है? तो ये पाया जाता है दोस्तों कौन सी नदी के वो है इसमें कावेरी नदी के। ठीक है, शिव समुद्र जलप्रपात है ये कावेरी नदी पर स्थित है और ये कर्नाटक के मांड्या जिले में स्थित है। ठीक है, आगे देखिए, प्रायद्वीपीय भारत का सर्वोच्च शिखर कौन सा है? तो वो है दोस्तों अन्नाईमुडी। ठीक है, आगे देखिए, अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस मनाया जाता है, तो ये मनाया जाता है दोस्तों 22 मई को। सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए, पर्यावरण का शाब्दिक अर्थ है कौन सा है? तो वो है पर्यावरण का शाब्दिक अर्थ, तो वो है घेरना। ठीक है, तो इसका right answer A number option. Next, Bharat के स्थलाकृति मानचित्र निम्न में से कौन सा संगठन बनाता है? तो कौन सा संगठन बनाता है? तो वो है भारतीय सर्वेक्षण। बी नंबर ऑप्शन सही उत्तर, भारतीय सर्वेक्षण संगठन बनाता है। नेक्स्ट है, पूर्वी तटीय मैदान का अन्य नाम क्या है? तो इसका अन्य नाम है दोस्तों कोरोमंडल तटीय मैदान। तो इसमें B sorry C number option सही उत्तर। आगे देखिए, भारत में निम्नलिखित में से वह बायो रिजर्व कौन सा है जो सिंहों के लिए एक प्राकृतिक पर्यावास है? तो राइट आंसर हो जाएगा इसका, वो है Gir bio reserve, D number option सही उत्तर। नेक्स्ट है, वैश्विक तापन के फलस्वरूप हो सकता है, वैश्विक वैश्विक तापन के फलस्वरूप हो सकता है, तो ये हो सकता है दोस्तों समुद्र तल में वृद्धि, फसल के स्वरूप में परिवर्तन, तटरेखा में परिवर्तन, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी। नेक्स्ट है, वायुमंडल में जिस ओजोन छिद्र का पता लगाया गया है वह कहाँ है? वह कहाँ पर है? तो दोस्तों ये अंटार्कटिका के ऊपर है, अंटार्कटिका के ऊपर, बी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस मुगल सम्राट के काल को हिंदी साहित्य का स्वर्णयुग कहा गया है? तो ये कहा गया है दोस्तों अकबर को, सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। नेक्स्ट है, मुगल सम्राट अकबर के समय निर्मित प्रथम इमारत है, तो वो कौन सी है? वो है दोस्तों इसमें हुमायूं का मकबरा दिल्ली, तो इसमें सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए 131 नंबर प्रश्न है, तबकाते नासिरी का लेखक है किस शासक के समकालीन था? तो ये दोस्तों बलबन के समय था। आगे देखिए, कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी का काकी की समाधि किस स्थान पर है? कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी की समाधि किस स्थान पर है? तो ये दोस्तों दिल्ली में है। नेक्स्ट है, अष्टाध्यायी के रचनाकार कौन थे? तो दोस्तों पाणिनि, बी नंबर ऑप्शन। आगे देखिए, कौन सा शहर है राजस्थान का मैनचेस्टर कहलाता है? तो ये कहलाता है दोस्तों भीलवाड़ा, डी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए, टसर कृत्रिम रेशम विकास कार्यक्रम उन्नीस सौ छियासी में किन जिलों में प्रारंभ किया गया? यानी कि टसर विकास कार्यक्रम है ये कौन से जिलों में प्रारंभ किया गया? तो उदयपुर, कोटा और बांसवाड़ा में प्रारंभ किया गया, ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, पर्यावरणीय असंतुलन का कारण है, पर्यावरणीय असंतुलन का कारण है तो दोस्तों क्या है वो? तो वो है देखिए पर्यावरण चेतना का अभाव, भौतिकवादी सोच, और देखिए यहाँ पे भौतिकवादी प्रवृत्ति, उपरोक्त सभी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखिए, सूर्य के हानिकारक किरणों से पृथ्वी को कौन सा स्तर सुरक्षित रखता है? तो कौन सा स्तर सुरक्षित रखता है? तो ये रखता है दोस्तों इसमें ओजोन स्तर, बी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, पृथ्वी के वातावरण की किस तरह से कौन सॉरी पृथ्वी के वातावरण की किस तरह किस सतह से ओजोन परत पाई जाती है? यानी कि कौन सी सतह में ओजोन परत पाई जाती है? तो राइट आंसर हो जाएगा इसका वो है स्ट्रेटोस्फीयर, ठीक है, बी नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा स्ट्रेटोस्फीयर यानी कि समताप मंडल। नेक्स्ट है, जलवायु और मौसम में होने वाले सभी परिवर्तन वायुमंडल की किस स्तर में होते हैं? तो कौन से स्तर में होते हैं? तो ये होते हैं दोस्तों क्षोभ मंडल में। आगे देखिए, हीरे की खान राजस्थान में कहाँ पर है? तो दोस्तों केसरपुरा बांसवाड़ा में, ठीक है। तो इसका right answer Kesarpura, sorry Kesarpura Chittorgarh में है। आगे देखिए, राजस्थान के शुष्क सागवान वन पाए जाते हैं, तो कहाँ पर पाए जाते हैं? तो ये पाए जाते हैं दोस्तों डूंगरपुर और बांसवाड़ा में पाए जाते हैं शुष्क सागवान वन। नेक्स्ट है, हमीर महाकाव्य के रचनाकार हैं, तो सीधा सा है कौन है? Nayan Chandra Suri, B number option सही उत्तर। नेक्स्ट है, स्वतंत्रता प्राप्ति के समय राजस्थान में देसी रियासतें थी, कितनी थी? तो दोस्तों उन्नीस देसी रियासतें। नेक्स्ट है, हिचकी है एक प्रसिद्ध, तो ये गीत है, आवा हिचकी रे माने आवा हिचकी, सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, अक्षय तृतीया मनाई जाती है, तो ये मनाई जाती है दोस्तों वैशाख शुक्ल तृतीया को, आखातीज के नाम से अपन जानते हैं, ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, चूम्पा नामक आभूषण कहाँ पहना जाता है? तो ये पहना जाता है दोस्तों कहाँ पर? दांत में, बी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए, आदिवासियों में कटकी वस्त्र पहना जाता है, तो कटकी वस्त्र है ये अविवाहित युवतियों द्वारा पहना जाता है। नेक्स्ट है, मालवी बोली कहाँ बोली जाती है? तो ये बोली जाती है दोस्तों कहाँ पर? झालावाड़, कोटा व प्रतापगढ़ में बोली जाती है मालवी बोली। आगे देखिए, कपास की फसल के लिए राज्य के कौन से मिट्टी क्षेत्र अधिक उपयुक्त है? तो वो है दोस्तों मध्यम काली मिट्टी, ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, कौन सा शब्द इंद्र का पर्यायवाची नहीं है? तो वो है दोस्तों इसमें धुरंधर, ठीक है। देखिए मगवा, सूरपति और पर्वतारी, ठीक है, ये तीनों शब्द हैं, ये इंद्र का पर्यायवाची है। यहाँ पे धुरंधर है, ये इसका पर्यायवाची नहीं है, तो इसका right answer D, B number option सही उत्तर। नेक्स्ट है, आगे देखिए यहाँ पे निम्न में से किस विकल्प में सभी शब्द इंद्र के पर्यायवाची हैं? तो यहाँ पे देखिए देवराज, मगवा, देवेश, सचिपति, सुरेश और अमरपति, ये सभी हैं, ये इंद्र के पर्यायवाची शब्द हैं, सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। अब यहाँ पे देखिए गद्यांश है, ठीक है, गद्यांश के पढ़ को अपने को उत्तर देना है, तो अपन इसको सीधा सा है डायरेक्ट गद्यांश नहीं पढ़ के अपन डायरेक्ट चलते हैं इसमें, ठीक है। देखिए संसार के सभी देशों में शिक्षित व्यक्ति शिक्षित व्यक्ति अपनी मातृभाषा में दक्ष होते हैं, ये नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, अंग्रेजी में जिसकी दक्षता असंदिग्ध हो, यानी कि असंदिग्ध रेखांकित पद का अर्थ क्या हो जाएगा? तो इसका अर्थ हो जाएगा दोस्तों वो है असंदिग्ध, यानी कि इसका हो जाएगा संदेश रहित, तो इस संदेह रहित, ठीक है, संदेह रहित। नेक्स्ट है, कौन एक वचन है? तो यहाँ पे एक वचन है, यहाँ पे देखिए मातृभाषा, मातृभाषा है, ये अपनी मातृभाषा, ये एक वचन है। नेक्स्ट है, कौन शब्द पुल्लिंग नहीं है? तो यहाँ पे पुल्लिंग है वो दोस्तों भाषा, भाषा है ये स्त्रीलिंग है, ठीक है, बेचारी भाषा स्त्रीलिंग। नेक्स्ट है, पुस्तक का बहुवचन है, तो दोस्तों पुस्तक का बहुवचन क्या हो जाएगा? देखिए यहाँ पे पुस्तक का बहुवचन पूछा गया है, तो दोस्तों पुस्तकें, ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा पुस्तकें। नेक्स्ट है, कवि का स्त्रीलिंग होगा, तो दोस्तों कवयित्री, ठीक है, कवयित्री, तो इसका राइट आंसर डी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, भारत में स्थिति दूसरी है का भूतकालिक रूप होगा, तो क्या होगा इसका भूतकालिक रूप? तो वो हो जाएगा दोस्तों भारत की स्थिति दूसरी थी, तो इसमें सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, भारत में से पार्वती का, सॉरी देखिए दोस्तों यहाँ पे निम्न में से पार्वती का पर्यायवाची नहीं है, तो पार्वती का पर्यायवाची दोस्तों इसमें कौन सा नहीं है? तो वो है देखिए पद्मा, ठीक है, पद्मा है ये लक्ष्मी का पर्यायवाची है, ठीक है, बाकी तीनों है ये पार्वती के पर्यायवाची है। नेक्स्ट है, कौन सा शब्द भ्रमर का पर्यायवाची नहीं है? तो देखिए भ्रमर का पर्यायवाची कौन से नहीं है, तो यहाँ पे देखिए आली, ठीक है, आली, देखिए मिलिंग, मिलिंद और मधुकर ये दोनों है, ये दोस्तों भ्रमर के पर्यायवाची हैं। यहाँ पे आली है ये पर्याय इसका सखी का पर्यायवाची होता है ये, ठीक है, तो इसमें ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, निम्न में से मेंढक का पर्यायवाची नहीं है, तो मेंढक का पर्यायवाची दोस्तों यहाँ पे देखिए कुक्कट, कुक्कट है ये मुर्गे का पर्यायवाची होता है, तो इसमें सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, प्रत्यक्ष शब्द का सही विलोम क्या होगा? प्रत्यक्ष, प्रत्यक्ष, तो इसका हो जाएगा दोस्तों इसमें परोक्ष, सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, फेटेंसी का विलोम है, तो फेटेंसी का विलोम क्या हो जाएगा? तो वो है ये दोस्तों यथार्थ। नेक्स्ट है, शुक्ल का विलोम है, तो शुक्ल का विलोम हो जाएगा दोस्तों इसमें कृष्ण। नेक्स्ट है, किस क्रमांक में कुंतल और कुंडल शब्द का सही अर्थ भेद है? तो यहाँ पे देखिए कुंतल, कुंतल का मतलब तो होता है दोस्तों इसमें केस, और कुंडल का मतलब होता है कर्णाभूषण, यानी कि कान में पहने जाते हैं कुंडल, तो इसका right answer C number option हो जाएगा। नेक्स्ट है, किस क्रमांक में कुल और कुल शब्द युग्म सही अर्थ भेद है? तो यहाँ पे देखिए कुल का मतलब होता है वंश और कुल का मतलब होता है किनारा, तो इसका right answer D number option हो जाएगा। नेक्स्ट, किस क्रमांक में सभी शब्द शुद्ध हैं? तो यहाँ पे देखिए दोस्तों जीवा और अत्युक्ति, सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द शुद्ध है? तो कौन सा शब्द शुद्ध है? तो वो है कृतज्ञ, ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। नेक्स्ट है, किस क्रमांक के वाक्य में सही विलोम चिन्ह लगा हुआ है? तो सही विलोम चिन्ह जो परिश्रमी होते हैं वही सफलता प्राप्त कर सकते हैं, ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। नेक्स्ट है, सरदार वल्लभ भाई पटेल का देश सदैव आभारी रहेगा में किस तरह की अशुद्धि है? में किस तरह की अशुद्धि है? तो वो है पदक्रम संबंधी अशुद्धि, सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, कान पर जू रेंगने का अर्थ है, कान पर जू रेंगने रेंगना का अर्थ है, तो दोस्तों वो है इसमें बात पर ध्यान नहीं देना, ठीक है, तो इसमें डी, डी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, आगे देखिए, घी के दीपक जलाना मुहावरे का सही अर्थ, तो सीधा सा है घी के दीपक जलाना यानी कि खुशी मनाना। नेक्स्ट है, ग्रीस में कौन सी संधि है? तो वो है दोस्तों इसमें दीर्घ संधि। नेक्स्ट है, परिच्छेद में कौन सी संधि है? तो इसमें व्यंजन संधि। नेक्स्ट है, किस शब्द में कर्मधारय समास है? तो यहाँ पे देखिए कर्मधारय समास है वो किसमें है? तो ये दोस्तों दुष्चरित्र में है। नेक्स्ट है, हिंदी में कारक हैं, तो कितने कारक हैं?
तो दोस्तों सीधा सा है, आठ कारक हैं, ठीक है। आगे देखिए, किस वाक्य में समुच्चय बोधक अवयव है? तो वो है दोस्तों बिजली चली गई और गर्मी लगने लगी, इसमें समुच्चय बोधक है और शब्द का प्रयोग है वो समुच्चय बोधक के लिए हुआ है। नेक्स्ट है, किस शब्द युग्म में सही अर्थ भेद नहीं है? तो यहाँ पे देखिए दोस्तों अली और अली, तो इसमें ये गलत दे रखा है, ठीक है। सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा इसमें। देखिए अली का मतलब होता है बोरा और अली का मतलब होता है सखी, ठीक है। तो इसमें उल्टा दे रखा है, ये भंवरा तो इसका होना चाहिए था और सखी है वो इसका होना चाहिए था, तो सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, किस क्रम में शुद्ध शब्द है? तो यहाँ पे देखिए दोस्तों तनख्वाह है, ये शुद्ध शब्द है, ठीक है, डी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, जो कार्य अवश्य होने वाला हो के लिए उपयुक्त शब्द है वो कौन सा है? तो वो है दोस्तों अवश्य भावी, तो इसमें सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, उ छोटा उ और बड़ा उ मिलकर दोस्तों किन शब्दों का इसमें प्रयोग हुआ है? इन दोनों का, इन दोनों स्वरों का जो प्रयोग है वो किसमें हुआ है? तो ये हुआ है इसमें दोस्तों लघुर्मी में, ठीक है, बी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, वार्ड में में कौन सी संधि है? तो इसमें संधि हो जाएगी दोस्तों व्यंजन संधि, वाक प्लस में। नेक्स्ट है, रंगमंच का पर्दा कहलाता है, तो ये कहलाता है दोस्तों यवनिका, ठीक है, ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर, यवनिका, ठीक है। आगे देखिए, हाथ में रखकर चलाए जाने वाला हथियार कहलाता है, तो ये कहलाता है दोस्तों शस्त्र। नेक्स्ट है, युद्ध के प्रस्थान काल में बजने वाला बाजा कहलाता है, तो क्या कहलाता है? ये कहलाता है दोस्तों प्रयाण वाद्य, तो इसमें से ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, अंधकूप में कौन सा समास है? तो दोस्तों अंधकूप में कौन सा समास हो जाएगा? तो इसमें कर्मधारय समास है, सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, किस क्रमांक में बद उपसर्ग नहीं है? तो दोस्तों यहाँ पे देखिए बद बदस्तूर, ये इसमें गलत दे रखा है। आगे देखिए, किस शब्द में सव उपसर्ग नहीं है? तो यहाँ पे देखिए दोस्तों सव उपसर्ग किसमें नहीं है? तो दोस्तों यहाँ पे देखिए सवगत, सवगत में सव उपसर्ग है वो नहीं लगा हुआ। आगे देखिए, किस शब्द में अधि उपसर्ग नहीं लगा है? तो अधि उपसर्ग किस में नहीं लगा है? तो दोस्तों यहाँ पे देखिए अभ्युदय, अभी इसमें अभी उपसर्ग लगा हुआ है, अधि नहीं लगा हुआ, तो इसका right answer B number option बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, प्रत्युत्तर में कौन सा उपसर्ग लगा है? तो इसमें प्रति उपसर्ग लगा है, क्या लगा है? प्रति उपसर्ग। नेक्स्ट है, बुहारी में किस प्रत्यय का प्रयोग हुआ है? तो इसमें दोस्तों सीधा सा है आरी शब्द का प्रयोग हुआ है, ठीक है, बुहारी, बुहा सॉरी ई प्रत्यय का प्रयोग हुआ है इसमें, ठीक है, बुहार के ई प्रत्यय का इसमें प्रयोग हुआ है, तो इसमें सी नंबर डी नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है, बुहार प्लस ई। आगे देखिए, तिरानवे नंबर प्रश्न है, गतिमान में किस प्रत्यय का प्रयोग हुआ है? गतिमान में कौन से प्रत्यय का प्रयोग हुआ है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें मान, मान प्रत्यय का प्रयोग हुआ है। नेक्स्ट, मरने की इच्छा कहलाती है, तो ये कहलाती है दोस्तों मुर्मुसा। नेक्स्ट, वह नायिका जिसका पति विदेश जाने लगा हो, जाने को हो, तो वो कहलाता है दोस्तों, देखिए वह नायिका जिसका पति विदेश जाने का हो तो उसको बोलते हैं दोस्तों क्या? आगत पति का, तो ये तो दूसरा हो जाएगा, ये है प्रवस्ते पति का, प्रवस्ते पति का, ये अपना राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए, मानसिक पीड़ा कहलाती है, तो दोस्तों मानसिक पीड़ा है ये आदि कहलाती है। नेक्स्ट, तय शब्द है, यहाँ पे जो तय शब्द है ये दोस्तों विदेशी शब्द है, ठीक है। आगे देखिए, आग का तत्सम हो जाएगा, आग का तत्सम अग्नि हो जाएगा, सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, आगे देखिए, सही कथन है, तो कौन सा इसमें सही कथन है? देखिए, कर्ता का स्थान प्राय वाक्य के प्रारंभ में होता है, बिल्कुल सही है। आगे देखिए, सरल वाक्य है, सरल वाक्य कौन सा है? तो इसमें देखिए राम और सीता जाते हैं, तो ये इसमें बी नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा, ये सरल वाक्य है। ये दोस्तों मैंने आज आपको पीटेट यानी कि प्री बीएड प्रवेश परीक्षा 2020 के सिलेबस के अनुसार आज अपना पहला नंबर का मॉडल पेपर था। कुछ चेंजेस वगैरह करना हो तो दोस्तों कमेंट में ज़रूर बताएं और Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के पास में शेयर जरूर करें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।